Hello everyone, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी आज हम बनाएंगे एकदम बाज़ार जैसे bread crumbs, वो भी घर में। रमज़ान आने वाले हैं, आप चाहें तो इसे पूरे महीने के लिए बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल रेसिपी है, आप इसे बना करके कभी भी रख लीजिए और कभी भी आप कोई भी रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आज हम दो तरह के bread crumbs बनाकर तैयार करेंगे। आप इन्हें बनाकर स्टोर करके एक महीने के लिए आराम से रख सकते हैं। तो जी चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो जी चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो जी bread crumbs बनाने के लिए मेरे पास ये कुछ ब्रेड्स पड़े हुए थे फ्रिज में, तो मैं उसी का ही आपको बनाकर दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं छः ब्रेड और इन ब्रेड को हमें क्या करना है, इनका जो हार्ड वाला डार्क वाला पार्ट है ना उसको हमें उड़ा देना है। मतलब हमें इस तरीके से सीजर से इसे कट करके निकाल देना है। तो जी इससे क्या होगा, हमारे जो bread crumbs है ना वो बहुत ही परफेक्ट एकदम बाज़ार जैसे बनेंगे। तो इसका जो वाइट हिस्सा है ना उसको हमें निकाल लेना है इस तरीके से। साइड्स को हम अच्छे से कट कर लेंगे। तो जी सारे ब्रेड को हम इसी तरीके से कट कर लेंगे। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसकी जो साइड्स को हमने निकाला है उनको हमें वेस्ट करना है या फेंक देना है, इनका भी हम यूज़ करेंगे और इसका भी हम bread crumbs बना करके तैयार करेंगे। तो इसके जो ब्रेड के आगे पीछे का मोटा हिस्सा होता है ना, मोटा वाला जो ब्रेड होता है उसको भी हमने निकाल दिया है और बाकी हमारी जो हार्ड वाली कटिंग है ना उसको हम उसी के साथ यूज़ करेंगे। तो जी यहाँ पर हमने सारे कॉर्नर्स को कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो जी अब यहाँ पर हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और मिक्सी के जार में हमारा जो वाइट वाले ब्रेड है ना इनको हमें अच्छे से तोड़ करके डाल देना है। तो जी यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे ब्रेड को हमने तोड़ करके इसमें डाल दिया है, ढक्कन से कवर कर देंगे और फटाफट से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो जी यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे जो bread crumbs है बनकर तैयार हो चुके हैं और ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुए हैं। आप देख सकते हैं एकदम मार्केट जैसे, बाजार जैसे। लेकिन अगर आप इन bread crumbs को स्टोर करना चाहते हैं तो उसका तरीका जो है वो भी मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। अगर इस तरीके से आप स्टोर करेंगे ना तो आपके bread crumbs ख़राब हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले ली है और अपने bread crumbs को हमने डाल दिया है कढ़ाई के अंदर और इसको हम रख देंगे गैस पे, साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हमारे जो ये जो कॉर्नर्स बचे हुए थे ना इनको भी हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो मिक्सी के जार में हम डाल देंगे और डालने के बाद हम इन्हें भी इसी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। तो जी यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो bread crumbs हैं ये वाले भी बनकर तैयार हो चुके हैं और आप देख सकते हैं लग रहे हैं ना एकदम मार्केट जैसे, बहुत ही बढ़िया bread crumbs हमारे बनकर तैयार होते हैं। लेकिन अभी हम इन्हें स्टोर नहीं कर सकते, मैंने आपको पहले भी बताया था। तो जी चलिए फटाफट से हम इन्हें स्टोर कैसे करेंगे इसका तरीका भी जान लेते हैं। तो जी इन्हें स्टोर करने के दो नहीं तीन तरीके हैं। आप चाहें तो इस तरीके से किसी फैले बर्तन में डाल करके इसे आप अच्छे से धूप में चौबीस घंटे के लिए सुखा सकते हैं, यानी कि दो दिन आपको धूप में सुखाने होंगे, उसके बाद ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं और आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। इनका जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए।
और दूसरा जो तरीका है, आप इसे पंखे के नीचे सुखा सकते हैं जब तक कि हमारे जो bread crumbs हैं बहुत ही अच्छे से ड्राई ना हो जाए, इनका मॉइस्चर ख़त्म ना हो जाए, तब तक हमें पंखे या कूलर के नीचे इनको सुखा लेना है। और तीसरा जो तरीका है, जो कि मैं ट्राई करने वाली हूँ, आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो वो तरीका हमारा ये है कि हमें डायरेक्ट इसको डाल देना है कढ़ाई में। जैसे कि मैंने bread crumbs को बनाकर कढ़ाई में डाल दिया था ना, तो उसको हम रख देंगे गैस पर। तो जी यहाँ पर हमने गैस पर रख दिया है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, ना ज़्यादा हाई होना चाहिए और ना ही ज़्यादा लो, क्योंकि अगर लो होगा तो इसका मॉइस्चर जल्दी से ख़त्म नहीं होगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा। और अगर ये ज़्यादा हाई होगा तो इसका कलर बहुत जल्दी से चेंज हो जाएगा और ये अंदर से इसका मॉइस्चर ख़त्म नहीं हो पाएगा। तो जी हमें गैस को लो टू मीडियम पर ही रखना है और लगातार चलाते हुए एकदम क्रिस्पी और करारा होने तक हमें इन्हें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो जी यहाँ पर हमारे bread crumbs बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। आप पहले की तस्वीर देख सकते हैं और आप बाद की देख सकते हैं, जो हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है उसके बाद ये कुछ इस तरीके की दिखेगी। तो जी ये बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुकी है और अब हम क्या करेंगे, अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में। और साथ ही सेम कढ़ाई में हम यहाँ पर जो दूसरे वाले bread crumbs हमने बनाए थे ना, जो कॉर्नर से, उसको भी हम डाल देंगे और सेम प्रोसेस से हमें इनको भी अच्छे से रोस्ट कर लेना है जब तक कि ये भी अच्छे से ड्राई रोस्ट ना हो जाए तब तक। तो जी कुछ ही टाइम में आप देख सकते हैं हमारे bread crumbs बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो चुके हैं। ये भी बहुत ही अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम इनको एक बर्तन में यानी किसी प्लेट में निकाल लेंगे। और अब बढ़िया से हमें इन्हें ठंडा कर लेना है। एकदम ठंडा करने के बाद ही हम इन्हें स्टोर करेंगे। अच्छे से रूम टेम्परेचर पर हमें इसे ठंडा कर लेना है इस तरीके से। और ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी करारे और बहुत ही मज़ेदार हमारे जो bread crumbs हैं वो बने हैं। इनसे आप कोई भी रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। रमज़ानों में आप इन्हें स्टोर करके रख लीजिए, बहुत ही काम आसान हो जाता है। जब भी हमें कोई नगेट्स वगैरह या फिर कोई और रेसिपी बनानी होती है जिसके लिए हमें bread crumbs की ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें क्या होता है काफ़ी टाइम हमारा लग जाता है। तो इसलिए आप इसे स्टोर करके रख लीजिए और आपका टाइम भी बचेगा और आपकी जो रेसिपी है वो भी झटपट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो जी यहाँ पर हमने ले लिए हैं bread crumbs जिसको हमने पहले रेडी किया था, यानी कि जो वाइट ब्रेड से हमने बनाए थे ना, उसमें हमने डाल दिया है आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का। इससे क्या होगा, इससे हमारी जो रेसिपी है ना उसमें कलर बहुत ही प्यारा आएगा और बहुत ही अच्छे से एकदम मार्केट जैसा जो है वो कलर आएगा। आप इसमें चाहें तो रेड या ऑरेंज या ग्रीन food कलर ऐड कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है ट्रेंड में आजकल काफ़ी चल रहे हैं ग्रीन यानी हरियाली कबाब या पालक के कबाब, तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं ग्रीन वाला, या फिर आप चाहें तो इसमें ऑरेंज कलर या रेड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो food कलर होते हैं ना वो काफ़ी हार्मफुल होते हैं, उनको थोड़ा कम ही यूज़ किया कीजिए। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का इसमें यूज़ किया है। इसमें तीखापन नहीं होता है लेकिन कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो जी ये हमारे रेडी हो चुके हैं स्टोर करने के लिए bread crumbs. तो इनको आप किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल करके बहुत ही अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे आपको बिल्कुल ठंडे कर लेने हैं, उसके बाद ही आप इसे स्टोर करें। तो जी दोनों तरह के bread crumbs हमारे बन करके तैयार हैं। तो जी आप बताएं कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी। आज का वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो गाइस हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।